गुड मॉर्निंग आल कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होगे तो आज की जो रीडिंग है यह हम करने वाले हैं देखेंगे हम आज किस रीडिंग में आपको पता ही है कि डेली एंजल गाइडेंस है तो डेली एंजल गाइडेंस हम देखने वाले हैं चलो करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, करते हैं, स्टार्ट, प्लीज गाइट कीजे, ठीक, प्लीज इन्वर्स काइट कीजे, अंजिस इन्वर्स, जो भी मेरे वीवर्स देख रहे हैं, प्लीज मुझे काइट कीजे, उनके लिए, रिका लेंगे हम कार्ड्स, आपके सामने मैंने कार्ड्स रख दिये हैं, वन, टू, एंड थ्री, ठीक है, थ्री कार्ड्स आगए मेरे पास, सो चलो फीर करते हैं, इनको रखते हैं, साइट, बॉटम अफ देख है, सेवन अफ माइकल का कार्ड्स, ठीक है, यहाँ पर दिख रहा है कि आप कन्फ्यूज हो, ठीक है, आपके सामने कुछ ऐसी सिचुशन्स आई हैं, जहाँ पर आप कन्फ्यूज हो रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है, कहां क्या करें, कहां क्या स्टैंड लें, और कहां क्या ना लें, ठीक हैं, तो मैं यही देख पा रही हूँ आपकी रीडिंग में, कि आप बहुत ज़दा कन्फ्यूज हो रहे हो, डिसीजन लेने के मैटर में, और कन्फ्यूजन कुछ इस तरीके से हैं, कि आपको यह भी सही लग रहा है, वो भी सही लग रहा है, कहीं न कहीं आप मुझे दिख रहा हैं, कि अपने आपको, जो है, समझ नहीं बा रहे हो आप, ठीक, अकेले अकेले रहे हो, अकेला टाइम स्पेंड कर रहे हो, जदा किसी से बाचीत नहीं हो रही है, और अपनी दुनिया में गुम हो, ठीक है, आपकी दुनिया जो भी है, दर्द में हो, तकलीफ में हो, तनहाई में हो, लेकिन अपन पर कहीं न कहीं हैं आपके दिल में confusion बनी हुए है अभी भी confusion है ठीक है और situation को कैसे better करें यहीं आप सोच रहे हो तो यहां पर कहा जा रहा है कि देखो confused मत हो यहां पर अकेला जो भी आप work कर रहे हो ठीक है या जो भी आपके मन में जो प्रस्ण चल रहे है उसको ले करके आप आपको खुद मिल जाएगा टेंशन लेने की जुरत नहीं है ठीक यहां पर टेंशन लेने की जुरत नहीं है तो वेट करो जो भी चीज़े हैं उसके वेट करो 10 of Ariel का card है 2 of Ariel and page of Rafael अगेन मेरे पास 2 of Ariel का card जो की बता रहा है कि आप 2 situation में deal कर रहे हो एक से ज़्यादा या तो work कर रहे हो अपने उपर burden ले रहे हो अपने काम के प्रति काफी ज़दा परेशान हो love relationship की बात करें तो love relationship दे भी मुझे नज़र आ रहा है या तो आप या फिर आपके person energy wise परसा हो सकती है third party situation है और दोरो third party कुछ इस तरीके से है कि जो आपके person है ये आप है यांपे समझ नहीं पा रहे हो कि आपके लिए कौन सा better है कौन आपके लिए better है तो या पर क्या है या पर serious relationship नहीं है आपके person के बारे जाना चाहते हो तो आपके person आपके साल पार्पूर सीरिश नहीं है इसकी वज़े से आपके life में ये in और out, in or out करते होगे ठीक आपको तकलीव देते होंगे, आते होंगे, बात करते होंगे और चले जाते होंगे तो इनका in or out, in or out प्लगा रहता होगा जिसकी वज़े से आप काफी ज़्यादा प्रॉब्लम में रहते होगे ठीक और आपको जो है यहाँ पर एक तरीके से होता ना कि दर्द होती है तकलीफ होती है तनाई होती है आप यहाँ पर तूटते होगे या फिर या फिर आप अपन तो यहाँ पर कार्ट से ही बता रहे हैं कि आप जो है अगर दो लोगों के साथ डिल कर रहे हो तो मत करो ऐसा ठीक है कोई एक परसन के साथ डिल करो और वो सिरियसली डिल करो ठीक यहाँ पर टाइम पास करने की जरुरत नहीं है टाइम पास करने से किसी का दिल तूटेगा ह ना किसी को तकलीफ होगी तो यहां पे यह कहा जा रहा है आपको आपके कार्ट में यही नजर आ रहा है फिलाल मुझे ठीक और यहां पे ऐसा भी है कि पेज आफ राफिल यहां पे दिख रहा है कि आप अपने पर्सन के लव का वेट कर रहे हो आप अपने पर्सन के सब्सक्राइब करें, किसी तरीके से उन से आपका contact बनें, आपकी चाहत यह हो रही है, लेकिन क्या हो रहा है कि आपके person जो है, आपकी तरफ move नहीं कर पारे हैं, आपकी तरफ कोई action नहीं ले पारे हैं, जिसके वज़़े से आपको लग रहा है कि पता नहीं क्या होगा, यह बन्दा चाहता क्या है यह चाहती क्या है है ना क्यों नहीं कांटक्ट कर रहे हैं क्यों D inadequ कर रही है तो यहाँ मुझे इस तरीके की एंजी फील हो रही है और इसके साथ ही देख रह republican देखो आपको आंज़्ेस बता रहे हैं इतनी जल्दी कोई decision नहीं लेना चाहिए, या इतना जल्दी जो है ना हारना नहीं चाहिए अपनी जिंदेगी से, अपने love relationship से, ठीक, तो मुझे दिखता है कि आपको जो है थोड़ा सा, थोड़ा सा relax feel करना चाहिए, थोड़ा सा relax feel करो, ठीक है, और उसके बाद से आप जो है अपने situation में यहाँ पे ढ़ल जाओगे, ठीक है, क्योंकि आपका love relationship यहाँ पे strong होने वाला है, ठीक टेन आफेरिल का भी card है, जो कि मुझे बताता है कि आपकी life में बहुत अच्छे chances आने वाले हैं, career related, business related, बहुत बड़ी opportunity आने वाली आपको, और आपके सामने कुछ ऐसी चीजे होंगी, ठीक है, जिसको आपने सोचा नहीं होगा, कि हाँ, मेरी जिन्दगी में इतना बड़ा change आएगा, या फिर इतना बड़ा मुझे project मिलेगा, अपने business के लिए, या फिर अपने career के लिए, या फिर अपने job में इतना जदा बड़ा salary का package मिलेगा, आपने कभी स अजाम देने गए हो, बहुत positive रहे हो, और आपने उसमे positivity डाली है, आपने यहाँ पर positive सोच करके, जो relationship continue किया, या फिर जो मतलब होता है, कि हाँ, हम अपने relationship के प्रती बहुत जदा serious होते हैं, और यहाँ पर हमारा person नहीं होता है, तो वो person भी अप serious होना चाह रहा है, या व आपकी जो है lottery भी लग सकती है, आपका जैसे कुछ लोगों होता है, कि share market में पैसा लगाते हैं, डूब जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं देख पा रहे हैं, कुछ लोगों का share market में पैसा लगाने पे जो है ना, इनका high उठेगा, ठीक है, यानि कि आपके जीतने के chances, मतलब क पैसा नहीं करना कि आज लगा देना, क्योंकि यह journal reading है, इस बात का ख्याल रखना है आपको, ठीक है, तो यह मैं कहना चाहूंगी, इसके साथ ही बदादू की रोज क्वाज, bracelet की booking चल रही है, जिनको booking करवानी है, booking को confirm करवा सकते हैं, दिए गए WhatsApp नमर पे, ठीक है, तो मिल अग लीडिंग में फिर, बाबाई